हेलो फ्रेंड्स, तो आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Sudo Power पे। और इस एपिसोड के अंदर हम लोग स्टाइल अपडेट करेंगे और CSS classes update करेंगे यूजिंग डोम। तो आप देख सकते हो मैंने ऑलरेडी सैंपल बना के रखा है। तो कुछ इस तरीके से हम लोग बैनर बनाएंगे जिसके अंदर उसका बैकग्राउंड कलर चेंज होगा, फॉन्ट कलर चेंज होगा और कुछ इस तरीके से हम लोग एनिमेशन इस एपिसोड के अंदर सीखने वाले। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस एपिसोड के अंदर हम लोग अपडेट करने वाले CSS। तो CSS update करने के दो अलग-अलग तरीके हैं। तो उसमें से जो पहला तरीका है यूजिंग स्टाइल प्रॉपर्टी। तो अगर आपने मेरे पिछले एपिसोड देखे होंगे तो उसके अंदर हम लोग स्टाइल प्रॉपर्टी का बहुत बार यूज़ कर चुके हैं। लेकिन और एक तरीका है जो है class Attribute. ठीक है फ्रेंड्स, तो यूजिंग setAttribute function हम लोग जो class Attribute होता है उसके अंदर जितने चाहे उतने हम लोग क्लासेस अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका हम लोग प्रैक्टिकल देखते हैं तो आपको आइडिया आ जाएगा। तो फ्रेंड, सबसे पहला जो टेक्निक है स्टाइल प्रॉपर्टी, उसका हम लोग फिर से एग्जांपल देखते हैं। तो ये तो ऑलरेडी हम लोग देख चुके हैं, लेकिन अभी जो मैंने आपको डेमो दिखा वो डेमो हम लोग यूजिंग स्टाइल प्रॉपर्टी का यूज करके बनाने वाले और सेम डेमो हम लोग बनाएंगे यूजिंग setAttribute. ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं स्टाइल प्रॉपर्टी। तो फ्रेंड, फिर से मैं आपको डेमो दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से हम लोग एनिमेशन बनाने वाले हैं जिसके अंदर कुछ इस तरीके से हम लोग बैनर बनाएंगे। उसके अंदर आपको जो भी टेक्स्ट लिखना हो वो टेक्स्ट आप लिख सकते हो। तो आप देख सकते हो एक एक सेकंड के अंदर यहाँ पे बैकग्राउंड कलर चेंज हो रहा है, उसके बाद यहाँ पे फॉन्ट कलर भी यहाँ पे चेंज हो रहा है और यहाँ पे बॉर्डर भी चेंज हो रही है। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक एक एलिमेंट हम लोग अभी ट्राई करते हैं। तो फ्रेंड, अभी आ जाओ फिर से VS Code के अंदर। तो मैंने यहाँ पे ऑलरेडी फाइल बना के रखा है इंडेक्स 206 एपिसोड नंबर। तो सबसे पहले हम लोग बॉडी के अंदर जाते हैं और यहाँ पे डिव के अंदर हम लोग उसको पहले तो आईडी दे देते हैं, उसके बाद डिव को क्लोज करते हैं और इसके अंदर आपको जो भी मैसेज डालना हो वो मैसेज डाल दो। और पहले तो हम लोग इसको रन करके देखते हैं। तो राइट क्लिक करो, ओपन विथ लाइव सर्वर। तो फ्रेंड, आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से डिव के अंदर Sudo Power अभी आ रहा है। तो इसको पहले हम लोग थोड़ा सा डिजाइन कर लेते हैं। तो फ्रेंड, अगर आपने मेरा जो CSS tutorial देखा होगा तो उसके अंदर मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि आप जब भी CSS करो तो सबसे पहले आपको कुछ इस तरीके से डेवलपर टूल ओपन करके एलिमेंट को सिलेक्ट करके यहाँ पे आपको उसको प्रॉपरली डिजाइन कर लेना है। उसके बाद यहाँ का जो CSS है यहाँ से कॉपी करके सिंपल आपको आपके कोड के अंदर रख देना है। तो पहले तो हम लोग यहाँ पे बॉर्डर अप्लाई करते हैं 3 पिक्सल सॉलिड हैश 00। तो फ्रेंड, यहाँ पे मैं आपको डीपली सीएसएस नहीं सिखाने वाला हूँ, तो आपको मैं यहाँ पे सिंपल बेसिक सा सिखाने वाला हूँ। तो अगर आपको डीपली सीखना होगा तो आपको मेरा सीएसएस जो टोटल जो है मैंने ऑलरेडी बना के रखा है, सीएसएस के बारे में पूरा डीपली मैंने एक्सप्लेन करके रखा है, तो सीएसएस वाला टोटल आपको ज़रूर ज़रूर देख लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको अभी हम लोग कर लेते हैं टेक्स्ट अलाइन सेंटर सेंटर। ठीक है फ्रेंड्स, तो कुछ इस तरीके से हमारा सीएसएस हो गया। तो अभी क्या करते हैं हम लोग, यहाँ पे जो भी हम लोगों ने सीएसएस किया है इसको हम लोग सिंपली करते हैं कॉपी। अभी हम लोग जाते हैं फिर से वीएस कोड के अंदर, और वीएस कोड के अंदर यहाँ पे हम लोग ओपन करते हैं स्टाइल टैग, जिसके अंदर फिलहाल तो हम लोगों ने आईडी दे के ही रखा है, तो उसके ऊपर ही हम लोग सीएसएस अप्लाई कर देते। तो कुछ इस तरीके से आपने जो भी सीएसएस किया होगा उसको आप यहाँ पे वीएस कोड के अंदर स्टाइल के अंदर रख सकते हो। तो अभी मैं सिंपल यहाँ पे सेव करता हूँ, तो आप देख सकते हो ब्राउज़र के अंदर यहाँ पे टाइटल के अंदर जो भी हम लोगों ने अभी सीएसएस डाला वो यहाँ पे प्रॉपरली आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो नेक्स्ट चीज़ अभी हम लोग को क्या करना है, तो जो हमारा बैनर है इसका हम लोग को बैकग्राउंड चेंज करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो सिंपली अभी हम लोग जाते हैं स्क्रिप्ट के अंदर। तो एक्चुअली हम लोग पहले उसका जो फॉन्ट कलर है वो हम लोग चेंज करते हैं, उसके बाद हम लोग बैकग्राउंड कलर चेंज करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग को क्या है, सिंपली एक लूप चलाना है। तो इस केस में हम लोग सेट इंटरवल फंक्शन यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपल, तो इसके अंदर हम लोगों ने इन शॉर्ट जो भी कोड लिखा होगा वो बार बार रन होगा। तो कब रन होगा वो, हर एक सेकंड बाद वो रन होने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अगर आपको सेट इंटरवल नहीं पता हो तो इसका मैंने अलग से एपिसोड बना के रखा है, तो वो एपिसोड आप देख लेना। तो सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे उसको मतलब स्विच करते हैं, पहले रेड कलर अप्लाई होगा, उसके बाद ब्लैक कलर अप्लाई होगा, मतलब आपको जो भी कलर रखना हो वो आप यहाँ पे रख सकते हो। तो यहाँ पे मतलब इफ के अंदर आपको कुछ लॉजिक लिखना है, तो उससे पहले हम लोग उसका जो आ, कलर है वो हम लोग चेंज करते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग को एलिमेंट गेट करना है, तो यहाँ पे एक वेरिएबल लेके उसको हम लोग पहले गेट कर लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग को जो प्रॉपर्टी है वो चेंज करना इजी हो जाता है। तो document dot get element by ID, तो सबसे पहले हमारा जो एलिमेंट है वो हम लोगों ने गेट कर लिया है, टाइटल के अंदर स्टोर कर लिया। उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, तो इफ के अंदर टाइटल और अभी हम लोग स्टाइल प्रॉपर्टी का यूज़ करने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो स्टाइल के अंदर अभी हम लोग अपडेट करने वाले हैं फॉन्ट कलर। तो इन शॉर्ट हम लोग को कलर अपडेट करना है, तो यहाँ पे स्टाइल के साथ हम लोग जो दूसरी प्रॉपर्टी है कलर उसका हम लोग यूज़ करेंगे, और इसके अंदर फिलहाल मैं लिख देता हूँ रेड। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसी के साथ एल्स पार्ट में यहाँ पे रेड की बजाय उसका फिर से कलर हो जाएगा यहाँ पे ब्लैक। ठीक है फ्रेंड्स, तो एक बार ये ये वाला कोड आपका रन होगा और दूसरे बार ये वाला कोड रन होना चाहिए। तो आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ लॉजिक लिखना पड़ेगा। तो मतलब यहाँ पे आप मतलब बहुत सारे लॉजिक आप लिख सकते हो। आई आई इंक्रीमेंट वेरिएबल आप डिक्लेयर करके कर सकते हो, जो ऑलरेडी मैं फर्स्ट एपिसोड के अंदर आ, सिखा चुका हूँ। तो यहाँ पे मैं फिलहाल शॉर्टकट यूज़ करता हूँ और जो गेट सेकंड वाला फंक्शन है वो भी हम लोग को नंबर रिटर्न करता है, तो उसको हम लोग टू से मॉडुलस करके कुछ इस तरीके से लॉजिक यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आ, समझो सेकंड अगर वन होगा तो यहाँ पे कंडीशन फॉल्स होगा तो ब्लैक कलर अप्लाई होगा, सेकंड की वैल्यू टू होगा तो यहाँ पे कंडीशन ट्रू हो गया तो रेड कलर अप्लाई करेगा। तो इस तरीके से जैसे सेकंड बढ़ेगा उस हिसाब से वो एक एक कलर स्विच करते जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको हम लोग करते हैं अभी सेव और रन करके देखते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हो ब्राउजर के अंदर यहाँ पे हमारा कोड प्रॉपरली रन हो रहा है और कंसोल के अंदर जाओ तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ भी एरर नहीं आ रहा है। तो आपके कोड में कुछ एरर होगा तो आपको कंसोल के अंदर देखने के लिए मिल जाएगा। तो फिर से हम लोग एलिमेंट के अंदर जाते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे पहले तो रेड ब्लैक रेड ब्लैक यहाँ पे कलर अपडेट हो रहा है और उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे आपको एलिमेंट के अंदर यहाँ पे लाइव आपको रिलोड होते हुए दिखेगा। कलर की वैल्यू यहाँ पे अपडेट हो रही है, रेड फिर ब्लैक फिर रेड फिर ब्लैक, फिर यहाँ पे नीचे भी आप देख सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये किस वजह से हो रहा है, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे स्क्रिप्ट लिख के रखा है सेट इंटरवल जो हर एक सेकंड के अंदर हमारा कोड रन कर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो लॉजिक है ये मैं अभी आपको डीपली यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करूँगा ये किस तरीके से हो रहा है। तो ये लॉजिक डेवलपमेंट हम लोग ऑलरेडी सीख चुके हैं पाइथन के ट्यूटोरियल और JavaScript का जो पहला पार्ट है उसके अंदर भी हम लोग सीख चुके हैं। तो इसलिए फ्रेंड आपको एक भी एपिसोड स्किप नहीं करना है। अगर आपने एक भी एपिसोड स्किप किया तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। खास करके जो बिगिनर लोग हैं, जो फर्स्ट टाइम programming सीख रहे हैं, उनको तो स्टार्टिंग से ही सीखते आना है, आपको कोई भी एपिसोड स्किप नहीं कर सकते। अदरवाइज फिर आपको यहाँ पे प्रॉब्लम आएगा, आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा, बाकी की चीज़ें आपके माइंड के ऊपर से जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसीलिए आपको जाना है स्टेप बाय स्टेप। हर एक एपिसोड देखो, हर एक एपिसोड देखने के बाद आपको उसकी प्रैक्टिस जरूर जरूर करना है, तभी आप यहाँ पे पहुँच पाओगे, अदरवाइज फिर आप अटक जाओगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आगे हम लोग अभी चलते, तो हम लोगों ने कलर अपडेट कर लिया, अभी हम लोग अपडेट करते हैं बैकग्राउंड कलर। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे सिंपल है, टाइटल है हमारे पास, उसके बाद हमारे पास स्टाइल property है, तो इसके अंदर अभी हम लोग यूज़ करते हैं बैकग्राउंड कलर property. तो जैसे हम लोगों ने कलर अपडेट किया उसी तरीके से हम लोग को और एक property मिलती है बैकग्राउंड कलर। तो इसके अंदर अभी मैं रख देता हूँ ब्लैक। ठीक है फ्रेंड्स, तो कलर रेड होगा तो बैकग्राउंड हम लोग ब्लैक कर देते हैं और कलर अगर ब्लैक होगा तो बैकग्राउंड हम लोग कर देते हैं रेड। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी हम लोग इसको करते हैं सेव और रन करके देखते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस तरीके से जब बैकग्राउंड ब्लैक होता है तो फ़ॉन्ट रेड होता है, तो कुछ इस तरीके से आपको एनिमेशन इन शॉर्ट देखने के लिए मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो कुछ इस तरीके से हम लोग यूजिंग स्टाइल प्रॉपर्टी हम लोग जो चाहे वो चीज़ हम लोग सी एस एस के अंदर चेंज कर सकते हैं। तो वी एस कोड ऑलरेडी हम लोग को काफ़ी अच्छी फैसिलिटी देता है। स्टाइल एक्चुअली जो एलिमेंट है वो लिखो, उसके बाद स्टाइल आपका प्रॉपर्टी, और जैसे ही स्टाइल के बाद आप डॉट लगाओगे तो सी एस एस के अंदर जितनी भी प्रॉपर्टी ऑलरेडी अवेलेबल है उनके यहाँ पे वी एस कोड आपको लिस्टिंग दे ही देगा। तो आपको जो भी प्रॉपर्टी चेंज करना होगा वो सिंपल यहाँ पे लिखो, तो उसका मतलब आपको यहाँ पे सजेशन मिल जाएगा, आपको यहाँ पे कोई भी चीज़ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी ये जो कोड हम लोगों ने किया वो हम लोगों ने किया यूजिंग स्टाइल प्रॉपर्टी, लेकिन अभी हम लोग करने वाले हैं क्लास का यूज। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप यहाँ पे नोटिस कर सकते हो, तो कलर चेंज करना हो बैकग्राउंड, तो अभी तो हम लोगों ने खाली दो ही प्रॉपर्टी चेंज किया, इसलिए यहाँ पे हम लोग को कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं हुआ। लेकिन फ्यूचर के अंदर जब हम लोग थोड़ा कॉम्प्लेक्स लॉजिक लिखेंगे, आपको कुछ अलग प्रोजेक्ट मिला जिसके अंदर आपको कुछ कॉम्प्लेक्स एनिमेशन करना होगा, तो वहाँ पे आपको बहुत सारी प्रॉपर्टी चेंज करना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो हर बार आपको यहाँ पे स्टाइल फिर प्रॉपर्टी, स्टाइल फिर प्रॉपर्टी, मतलब ऐसे लिखने जाओगे तो मतलब आपका कोड काफ़ी बड़ा हो जाएगा और वो मैस हो जाएगा, मतलब खिचड़ी हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसीलिए जो सही तरीका है वो अभी हम लोग यूज़ करने वाले हैं, जिसके अंदर हम लोग उसका जो क्लास प्रॉपर्टी है, सॉरी क्लास Attribute है, उसको हम लोग अपडेट करने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसको अभी फ़िलहाल मैं कमेंट के अंदर रख देता हूँ, तो आपको फ्यूचर के अंदर ये कोड काम आएगा। तो जो भी मैं कोड करता हूँ उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, तो वहाँ से आप कोड ले सकते हो। तो फ्रेंड हमारा जो कोड था वो मैंने कमेंट में रख दिया है और इसको हम लोग सेव करते हैं और फिर से ब्राउज़र के अंदर जाते हैं तो यहाँ पे एनिमेशन पूरा स्टॉप हो चुका है क्योंकि वो हम लोगों ने कमेंट में रख दिए। तो सबसे पहले तो हम लोग जो क्लास Attribute है वो सेट कैसे करते हैं वो हम लोग सीख लेते हैं, उसके बाद हम लोग एनिमेशन अप्लाई करते हैं। तो document dot get element by I D, पहले तो हम लोग एलिमेंट गेट कर लेते हैं, एलिमेंट है हमारा टाइटल, और उसके बाद डॉट, और यहाँ पे हम लोग जैसे स्टाइल लिखते हैं तो स्टाइल प्रॉपर्टी हम लोग को मिलती है, इस वजह से उसकी जो वैल्यू है वो हम लोग अपडेट कर पाते हैं। लेकिन अगर आपने मतलब जो मेरा Attribute वाला एपिसोड देखा होगा तो उसके अंदर मैंने बोला था कि आपको जो भी Attribute अपडेट करना होगा वो सिंपल आप यहाँ पे कुछ इस तरीके से लिख सकते हो और उसकी वैल्यू जो चाहो वो आप यहाँ पे पास कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो लेकिन वो जो स्टेटमेंट है वो इस केस में फॉल्स हो जाता है, मतलब वो यहाँ पे काम नहीं करेगा। तो सबसे पहले तो हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, तो एक क्लास में बना लेता हूँ रेड और इसके अंदर हम लोग कलर रेड अप्लाई कर देते हैं। और यहाँ पे क्लास है तो उसको डॉट से आपको डिनोट करना पड़ेगा, डॉट यहाँ पे लगाना है, उसके बाद आपका यहाँ पे क्लास का नाम। तो फिर से हम लोग ब्राउज़र के अंदर चले जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने जैसे बोला था कि आपको जो भी Attribute अपडेट करना होगा यहाँ पे Attribute लिखो, उसके बाद उसकी वैल्यू, तो वो यहाँ पे अप्लाई होना चाहिए था, लेकिन वो यहाँ पे अप्लाई नहीं हो रहा है। और एलिमेंट के अंदर अगर आप जाओगे तो इसके अंदर आप देख सकते हो ये जो हमारा एलिमेंट है यहाँ पे class Attribute ऐड ही ऐड ही नहीं हुआ। ठीक है फ्रेंड्स, तो इन शॉर्ट ये जो क्लास के केस में आप डायरेक्टली इस तरीके से क्लास अपडेट नहीं कर सकते। ठीक है फ्रेंड्स, तो स्टाइल आप अपडेट कर सकते हो क्योंकि स्टाइल प्रॉपर्टी ऑलरेडी JavaScript के अंदर उन लोगों ने हमको दिया है, तो वो हम लोग कर सकते हैं, लेकिन क्लास Attribute की वैल्यू आप चेंज नहीं कर सकते। तो इसलिए हम लोग को JavaScript के अंदर मिलता है एक फंक्शन जिसका नाम है setAttribute. तो डॉट के बाद आपको लिखना है setAttribute और इसके अंदर आपको दो वैल्यू पास करना है। पहली बात तो आपको जो भी Attribute अपडेट करना होगा उसकी यहाँ पर नाम, ठीक है फ्रेंड्स, तो जैसे मुझे class Attribute ऐड करना है या फिर अपडेट करना है उसका यहाँ पे नाम आएगा। उसके बाद कॉमा करके आपको उसके अंदर कौन सी वैल्यू डालना है वो वैल्यू यहाँ पे आ जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हो मैंने जैसे एंटर किया यहाँ पे Sudo Power का कलर हो गया है रेड। और एलिमेंट के अंदर हम लोग जाते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे class Attribute कुछ इस तरीके से ऐड हो गया है। तो फ्रेंड कुछ इस तरीके से हम लोग JavaScript के अंदर क्लास हम लोग अपडेट कर सकते हैं। तो उस केस में आपको कंपलसरी यूज करना पड़ेगा setAttribute function. तो इस केस में क्या होता है, तो ये जो क्लास है ये तो Attribute है हमारा, इसके बाद जो हम लोग लिखते हैं वो है क्लास, तो CSS का क्लास इन शॉर्ट। तो इस क्लास के अंदर जो भी आपने CSS किया होगा वो सिंपली आपके एलिमेंट के ऊपर वो अप्लाई हो जाता है। तो इसके लिए आपका जो CSS का जो बेसिक नॉलेज है वो आपका क्लियर होना चाहिए, किस तरीके से क्लास काम करता है, किस तरीके से Attribute काम करता है। तो इसलिए मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ कि आपको मेरा CSS टोटल वाला जो जितने भी एपिसोड है वो आपको देख लेने हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो क्लास है ऑलरेडी अप्लाई हो चुका है, तो इसके अंदर हम लोग चेंज करते हैं, जैसे बैकग्राउंड कलर, और बैकग्राउंड कलर के अंदर मैं लिख देता हूँ यहाँ पे ब्लैक। ठीक फ्रेंड्स, तो एकदम सिंपल है, यहाँ पे क्लास ऑलरेडी है तो क्लास के अंदर हम लोग यहाँ पे CSS ऐड करते हैं तो यहाँ पे चेंज हो जाएगा। तो इन शॉर्ट ये जो दो प्रॉपर्टी है वो हम लोग को यहाँ पे रेड के अंदर रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बैकग्राउंड कलर यहाँ पे ब्लैक। तो जिस तरीके से रेड कलर है तो मतलब रेड क्लास हम लोगों ने बनाया, उसी तरीके से यहाँ पे हम लोग और एक क्लास बना लेते हैं और उसका नाम हम लोग रख देते हैं ब्लैक। तो इस केस में क्या हो जाएगा, तो इस केस में हो जाएगा थोड़ा उल्टा, और यहाँ पे हम लोग कलर कर देते हैं ब्लैक, और जो हमारा बैकग्राउंड है उसको हम लोग कर देते हैं रेड। तो अभी ये जो हमारा क्लासेस है वो हम लोग को सेट इंटरवल के अंदर सिंपली अप्लाई करना है। तो इसी को मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ और इसको मैं कमेंट से निकाल के अभी हम लोग क्या करते हैं तो इसके अंदर ये जो स्टाइल है, ये जो प्रॉपर्टी है उसको हम लोग निकाल देते हैं, यहाँ से भी हम लोग निकाल देते हैं। उसके बाद टाइटल डॉट setAttribute अभी फंक्शन में यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने जैसे बोला सिंपल जो भी Attribute आपको अपडेट करना होगा उसका यहाँ पे नाम और कॉमा करके जो भी वैल्यू आपको यहाँ पे देना होगा वो आप यहाँ पे दे सकते हो। तो फिलहाल तो हमारे केस के अंदर हमारे पास है रेड क्लास, उसी तरीके से यहाँ पे एल्स पार्ट में यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा उसके अंदर ब्लैक क्लास। तो इसको अभी हम लोग करते हैं सेव और रन करके देखते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हो यहाँ पे यहाँ पे एनिमेशन तो चालू हो ही गया है और एलिमेंट के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हो class equal to red black red black कुछ इस तरीके से चेंज हो रहा है। तो कुछ इस तरीके से आप डायरेक्टली स्टाइल प्रॉपर्टी का भी यूज़ कर सकते हो और setAttribute function का यूज़ करके आप कुछ इस तरीके से उसके अंदर जो क्लास होगा उसको आप अपडेट कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो क्लास है इसके अंदर समझ लो आपने अगर कोई दूसरा क्लास यहाँ पे बनाया, जैसे फ़ॉन्ट साइज यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फ़ॉन्ट साइज, और इसके अंदर फ़ॉन्ट साइज इक्वल टू मैं यहाँ पे कर देता हूँ लार्जर। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये जो क्लास है इसको आप इसके अंदर लिख सकते हो कुछ इस तरीके से। मतलब आपको जितने भी क्लासेस डालना होगा आपको यहाँ पे सिंपल यहाँ पे देना है स्पेस, मतलब जिस तरीके से हम लोग HTML के अंदर लिखते हैं उसी तरीके से यहाँ पे आपको लिखना है। तो इसको हम लोग सेव करते हैं। तो फ्रेंड आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से फॉन्ट यहाँ पे छोटा बड़ा छोटा बड़ा यहाँ पे हो रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो कुछ इस तरीके से आप using JavaScript DOM C S S classes style वो सब आप चेंज कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो अभी जो मैंने आपको एग्जांपल करवाया इसकी आपको कर लेना है प्रैक्टिस। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसकी प्रैक्टिस करोगे इसके बाद ही आगे जो आने वाले एपिसोड है वो आपको समझ में आएगा। तो फ्रेंड इसकी जितना हो सके उतना आपको प्रैक्टिस करना है और मतलब मतलब एक बार अगर आप वीडियो देख रहे हो तो एटलीस्ट आपको 10-20 बार इस चीज़ की प्रैक्टिस करना है और अभी आपको खुद को क्रिएटिव बनना है। मतलब अभी तो मैंने आपको यहाँ पे सिंपल सिंपल करवाया, तो आप क्लास अपडेट करो, मतलब जितने भी CSS के जो ट्रिक है वो आप इसके अंदर अप्लाई करो। ठीक है फ्रेंड्स, तो मतलब आपको क्रिएटिव होना है और अलग-अलग तरीके की एनिमेशन आप JavaScript के अंदर कर सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिलहाल के लिए इस एपिसोड के अंदर इतना ही। और अगर मेरा ट्यूटोरियल आपको कुछ सीखने के लिए हेल्प कर रहा होगा तो ये दूसरों को भी हेल्प करेगा। इसीलिए आपके फैमिली के अंदर, फ्रेंड्स के अंदर जिसको भी सॉफ्टवेयर और coding में इंटरेस्ट होगा उन सभी के साथ आपको ये मेरे ट्यूटोरियल जरूर जरूर शेयर करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो फिलहाल के लिए इस एपिसोड में इतना ही। Thank you.